रिसेंटली दोस्तों आप सभी ने सुना होगा कि China ने हाउइट्जर सेल की है Pakistan को। हाउइट्जर्स यानी लॉन्ग रेंज आर्टिलरी, और ये कोई नॉर्मल आर्टिलरी नहीं है, नॉर्मल हाउइट्जर नहीं है, इसके साथ एक न्यूक्लियर फैक्टर भी जुड़ा हुआ है, Nuclear capable howitzers हैं। हिंदुस्तान टाइम्स का अगर आप आर्टिकल देखिएगा, China supplies mounted howitzers to Pakistan to maintain arms parity with India, यानी India से मुकाबला करने के लिए, India के के नाइन वज्र से मुकाबला करने के लिए China ने देखिएगा तो हाउइट्जर सेल की हैं Pakistan को। और इस आर्टिलरी, इस हाउइट्जर के साथ Pakistan के पास ये एक एबिलिटी आ जाती है कि एक न्यूक्लियर शेल देखिएगा तो फायर कर सकते हैं, ये एक ऐसी आर्टिलरी फायर कर सकते हैं India के अगेंस्ट जिसके आगे थोड़ा सा एक देखिए छोटा सा एक थोड़ा छोटा सा एक शेल के बराबर का वॉरहेड लगा हुआ, न्यूक्लियर वॉरहेड लगा हुआ हो, ठीक है। तो ये हम देखते हैं आगे क्या है। ये China arms Pakistan with nuclear capable howitzers that can devastate Indian cities close to its border. बहुत ही ज़्यादा देखिएगा तो खतरनाक हो सकता है, डिस्ट्रक्टिव हो सकता है ऐसा तरीका, ठीक है। न्यूक्लियर कैपेबिलिटी एक अगर हाउइट्जर के साथ जुड़ जाए तो ये बहुत ही ज़्यादा देखिएगा खतरनाक हो सकता है, ना कि सिर्फ इंडियन सिटीज़ जो बॉर्डर के पास हैं, ठीक है, बल्कि इस पूरे रीजन के लिए, क्योंकि एक बहुत ही खतरनाक वेपन की तरह ये देखिएगा तो इस्तेमाल हो सकता है Pakistan के द्वारा। Islamabad recently acquired the first batch of Chinese made vehicle mounted S H fifteen. इस हाउइट्जर का नाम देखिएगा तो एस एच फिफ्टीन है howitzer, to counter the Indian K nine Vajra howitzer, यानी इंडियन के नाइन वज्र को काउंटर करने के लिए China ने Pakistan को एस एच फिफ्टीन हाउइट्जर्स बेचे। अब 2019 में आप सभी को याद होगा कि 2019 में India ने बालाकोट की एयर स्ट्राइक की थी, बाकायदा हमने इंटरनेशनल बॉर्डर पार करके वहाँ पे एयर स्ट्राइक की थी, बिना ये सोचे कि nuclear weapon है Pakistan के पास, क्योंकि वो बकबक करते रहता है, ठीक है, कि हम न्यूक्लियर बरसा देंगे, न्यूक्लियर बरसा देंगे, तो India सीरियस लेता नहीं है, ठीक है। तो India ने वहाँ जाके एयर स्ट्राइक कर दी। उसके बाद Pakistan को क्या हुआ, Pakistan की आर्मी ने China की नॉर्दर्न इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, जिसमें इन्होंने कहा कि हम 236 S H fifteen howitzer artillery guns खरीदेंगे जिसके पास एक न्यूक्लियर कैपेबिलिटी हो, न्यूक्लियर फैक्टर जुड़ा हुआ हो, ठीक है। अब देखिए ये चीज़ ना बहुत खतरनाक हो सकती है। आप यहाँ पे देखिएगा तो ये रहा एस एच फिफ्टीन और ये रहा हमारा के नाइन वज्र, ठीक है। अब ये जो न्यूक्लियर आर्टिलरी, न्यूक्लियर हाउइट्जर का जो कॉन्सेप्ट है ना, ये देखिएगा तो यूएसए, यूएसएसआर कोल्ड वॉर के टाइम पे बहुत तेज़ी से आगे लेके जा रहे थे। पर देखिए इसके साथ ना एक खतरनाक चीज़ भी जुड़ी हुई है, क्योंकि क्या होता है ना, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जब एक आर्टिलरी से, हाउइट्जर से न्यूक्लियर शेल बरसाई जाती है तो कुछ ऐसा होता है, बड़ा डिस्ट्रक्टिव हो सकता है, बड़ा खतरनाक हो सकता है। देखिए बहुत ही ज़्यादा मतलब डैमेज ये क्रिएट कर सकता है, मतलब एक सामने वाली की जो अपोजिशन, अपोजिट जो आर्मी है आपके अगेंस्ट में लड़ रही है, उसको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है, रेडिएशन भी बहुत ज़्यादा फैल जाएगी, ठीक है। अगर रेंज की अगर आप बात करिएगा तो एस एच फिफ्टीन की जो रेंज है ये 53 किलोमीटर के आसपास है, और के नाइन वज्र की हमारी जो रेंज है ये लगभग 53-54, यानी सेम रेंज की देखिएगा तो दोनों आर्टिलरीज हैं। अब देखिए ये जो न्यूक्लियर आर्टिलरी जो ये है, nuclear capable artillery, USA USSR बहुत तेज़ी से आके लेके जा रहे थे, पर जैसे ही देखिए क्या हुआ बाद में जाके यूएसए ने इस कॉन्सेप्ट को छोड़ दिया। क्यों छोड़ दिया? क्योंकि देखिए एक बहुत ही बड़ा मिसट्रस्ट भी, मतलब मिसअंडरस्टैंडिंग भी क्रिएट कर सकते हैं। मान लीजिए अगर हम India Pakistan का एग्जाम्पल ले लें कि Pakistan ने आर्टिलरीज खड़ी कर दी, आर्टिलरीज खड़ी कर दी बॉर्डर पे, ठीक है। अब India उसे एनालाइज नहीं कर पाई कि कौन सी आर्टिलरीज, नॉर्मल आर्टिलरीज हैं या न्यूक्लियर कैपेबल आर्टिलरीज हैं, ठीक है। तो ये देखिएगा तो मतलब खतरा हो सकता है, मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट कर सकती है। Pakistan ने फायर कर दिया, ठीक है। अब फायर कर दिया, India समझ नहीं पाया, India समझ नहीं पाया, India को लगा कि एक न्यूक्लियर कैपेबल आर्टिलरी है, तो India ने भी यहाँ से देखिएगा तो मिसाइलें बरसानी शुरू कर दी। तो ये एक जो छोटी सी जो न्यूक्लियर आर्टिलरी है, ठीक है, जो छोटा सा न्यूक्लियर शेल बरसा सकती है, जो बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव है, ये मतलब लिटरली मान लीजिए कि एक प्रॉपर nuclear war भी मतलब शुरू करवा सकती है, एक प्रॉपर nuclear war हो सकती है। और ये एक रीजन के लिए, ठीक है, मानवता के लिए, ठीक है, पृथ्वी के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, ह्यूमैनिटी के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। इस इमेज में आप देख सकते हैं कि कैसे मतलब ये देख रहे हैं ना आप, हमला किया इसने, न्यूक्लियर शेल बरसाया और कितना ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव है, छोटा सा ही पर बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आज दोस्तों आपकी history की ये क्लास होगी, ठीक है। हम एट्थ की एनसीईआरटी कर रहे हैं, बैटल ऑफ प्लासी करेंगे हम, चैप्टर नंबर टू हम शुरू किया था हमने, तो आज उसका एक बैटल ऑफ प्लासी हम टॉपिक करेंगे। Thank you so much, God bless you all, Jai Hind.